Hello dear students, welcome to Unacademy and welcome to GATE Academy YouTube channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं Probability के बारे में। तो Probability बेसिकली, अ, इसका जो इन्वेंशन है, इसकी जो डिस्कवरी है वो कैसे हुई अगर अपन बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि, अ, मैथमेटिशियंस के पास हमेशा से प्रॉब्लम्स आई है, फिर उन प्रॉब्लम्स का उन्होंने सॉल्यूशन दिया है। तो मैथमेटिशियन के पास कुछ गैम्बलर्स जो हैं जिनको अपने जीतने का चांस जानना था, उन लोगों ने प्रॉब्लम सामने रखी, तो वहां पे बात आ गई एक्सपेरिमेंट की। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहां पर देख रहा हूं, अगर मैंने ये ऐसे यहां पे ऊपर उछाला तो मुझे दिख रहा है कि हाँ भाई ये नीचे गिरेगा। इसका मतलब क्या हो रहा है भाई, ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है इसके पीछे कि कुछ अगर मैंने फेंका तो वो नीचे आएगा। ऐसा भी नहीं है कि मैं अगर कुछ रॉकेट तो है नहीं कि मैं अगर एस्केप वेलोसिटी से ऊपर फेंका 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से और वो जो है ऊपर चले गया और अब वापस नहीं आएगा, ये भी सर्टन था। तो ये थे एक्सपेरिमेंट्स। तो एक्सपेरिमेंट्स भी दो टाइप के थे, रैंडम एक्सपेरिमेंट और फिक्स्ड एक्सपेरिमेंट। तो जो फिक्स्ड एक्सपेरिमेंट है ये हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का क्या है, रैंडम एक्सपेरिमेंट। और उस रैंडम एक्सपेरिमेंट के जब मैं आउटकम्स की बात करता हूं तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है Sample Space. अब Sample Space की अगर मैं बात करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, तो Sample Space में जब हम GATE या फिर जे डबल ई के सिलेबस की बात करते हैं या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के सिलेबस की बात करते हैं, तो ये तीन Sample Space बहुत काम के होते हैं, कॉइन, डाइस और कार्ड्स, प्लेइंग कार्ड्स, 52 प्लेइंग कार्ड्स। तो अगर मैं सैंपल स्पेसेस की बात अगर करता हूं, तो अगर मैं जब कॉइन के बारे में बात करता हूं तो जब मैंने सिक्का उछाला तो मुझे क्या दिखा, हेड और टेल, है ना, हेड और टेल। एक सिक्का उछाला, फिर दो सिक्के उछाले, तो इनके कॉम्बिनेशंस की हम बात करने वाले हैं। तो अगर दो सिक्के उछालेंगे तो क्या होगा, हेड हेड आएगा, हेड टेल आएगा, टेल हेड आएगा और टेल टेल आएगा। बिल्कुल सही बात है सर। अगर मैं तीन सिक्के उछालता हूं तो और कॉम्बिनेशन बनेंगे, तो इनको हम बाइनरी कॉम्बिनेशन से देख सकते हैं, इनको हम बाइनरी कॉम्बिनेशन से जान सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहाँ पर थ्री हेड या फिर फोर हेड का दिख रहा हूं तो मुझे ये बाइनरी कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, बहुत सिंपल तरीके से। अगर मैं एन कॉइन्स की बात करता हूं तो टू पावर एन हमारे पास क्या हो जाएगा, टोटल Sample Space. अब बात कर लेते हैं डाइस के बारे में। डाइस मतलब पासा, लूडो तो सब खेले, सांप सीढ़ी तो खेले होगे बचपन में सर, हम तो अभी भी खेलते हैं लूडो, बिल्कुल सही बात है सर। तो जब मैं ये पासे को फेंक रहा हूं यहां पर, तो छह साइड हम लोगों को दिख रही है यहां पर, है ना, 1 2 3 4 5 6, 6 साइड्स हमारे पास दिख रही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं सैंपल पॉइंट की बात करूं तो 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 3 4 5 6 भी हो सकते हैं। पर अगर मैं 2 डाइस को फेंकता हूं तो नॉर्मली GATE के एग्जाम में या फिर जे डबल ई के एग्जाम में या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में नॉर्मली ये बात किस चीज की होती है सर, नॉर्मली बात हो जाती है किसकी, समेशन या फिर डिफरेंस की।
तो जब अगर मैं सम की बात करता हूं, जब मैं समेशन की बात करता हूं, तो यहां पर इलस्ट्रेशन बिल्कुल क्लियर विजिबल है कि अगर मुझे टू समेशन से लेकर के सिक्स सिक्स मतलब ट्वेल्व समेशन तक की बात करनी है, सम मिनिमम टू आ सकता है, मैक्सिमम टेन आ सकता है। तो यहां पर आपको दिख रहा है क्या, आपको दिख रहा है पूरे इस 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 इमेज में ध्यान से देखेंगे तो हमको यहां पर क्लियरली विजिबल है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं। जैसे टू बनाने वाला वन एलिमेंट हो गया, थ्री बनाने वाले टू एलिमेंट्स हो गए, फोर बनाने वाले हमारे पास जो है थ्री एलिमेंट्स हो गए। अगर मैं बात कर रहा हूं कि यहां पर हाईएस्ट जो नंबर हमारे पास एलिमेंट्स आएगा वो सिक्स बना रहा है, जो कि हम लोगों को डायगोनली दिख रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे ही आरामदायक तरीके से हम कर सकते हैं इसको। Sample space को अलग से लिखने की जरूरत नहीं होती है, Sample space फील करने की जरूरत होती है। इस डायग्राम से बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब बात कर लेते हैं हम लोग कार्ड्स के बारे में, ठीक है। तीन पत्ती, तीन दो पांच, सत्ती अट्ठी, ये सब नॉर्मली हम घर पे देखते हैं, जो हम लोग प्रायः खेलते हैं। मैं गैम्बलिंग की बात नहीं कर रहा, ना ही मैं उसे सपोर्ट करता हूं, बट हाँ प्लेइंग कार्ड्स मनोरंजन के लिए हम खेलते हैं, बचपन में हम लोग खेलते थे, अब समय नहीं मिलता। बट हाँ प्लेइंग कार्ड्स से अगर बात करते हैं तो प्लेइंग कार्ड्स में सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर क्या, नंबर्स स्टार्ट हो रहे हैं टू से, क्योंकि ए तो इक्का वन है, तो ए से लेकर के यहां पर क्या है, A two three four five six seven eight nine ten, और उसके बाद आ जाता है दोस्तों जे क्यू और king, jack queen and king. इनके पास होते हैं चेहरे, बाकी के पास नहीं होते हैं चेहरे। तो अगर मैं देख रहा हूं तो जे क्यू और किंग, इसका मतलब जैक क्वीन और किंग, इनके पास चेहरे हैं। तो तीन और चार हमारे पास सूट्स होते हैं। क्या क्या सूट्स होते हैं सर? स्पेड, ठीक है, क्लब, ठीक है, और क्या हमारे पास होता है, हार्ट और डायमंड। तो ये हमारे पास सूट हो गए। तो जस्ट एक फिगर के फॉर्म में अगर अपन ध्यान से देख रहे हैं, इस फिगर को आप ध्यान से देख रहे हैं, तो फिगर में मुझे क्या दिख रहा है? फिगर में मुझे दिख रहा है कि सर यहां पर ट्वेल्व मेरे पास फेस कार्ड्स हैं, इसका मतलब फोर्टी मेरे पास नॉन फेस कार्ड्स है दोस्तों। और इक्के में, ये तो यार एक गेम <clears throat> आता है, वहां पर भी बोला गया है, केबीसी में इनफैक्ट पूछा गया है कि किस पत्ते में इनमें से फेस नहीं होता है, इक्का, बेगम, बादशाह या फिर गुलाम, है ना। तो यहां पर इक्के के पास फेस नहीं होता है दोस्तों। और मैं बता दूं, एक गाना था, बहुत पॉपुलर गाना है कि एक कलर के तेरह पत्ते, परंतु ये गाना चेंज करते हैं हम, क्योंकि एक कलर के, एक रंग के यहां पर छब्बीस पत्ते हैं। तो छब्बीस यहां पर रेड पत्ते होते हैं और छब्बीस यहां पर होते हैं ब्लैक पत्ते। रेड पत्तों में काउंट होता है क्या दोस्त? रेड पत्ते में काउंट होता है, रेड कलर के कार्ड्स जो काउंट होते हैं वो होते हैं क्या आपके पास? वो होता है डायमंड, और वो होता है आपके पास क्या सर? हार्ट। और ब्लैक कलर के पत्तों में काउंट होता है आपके पास स्पेड और क्लब। इलस्ट्रेशन से एक बेसिक Sample space का आइडिया मैं देने की कोशिश किया इस वीडियो में। तो अगर बात करें, अगर आप लोग इस वीडियो को काफी ज्यादा लाइक करते हैं और काफी ज्यादा इस वीडियो पे आप लोग लाइक्स और व्यूज और शेयर्स करते हैं, तो मैं इस टाइप का इलस्ट्रेशन मैथ्स में और भी काफी सारा मेरे पास है, चाहे वो डिफरेंशिएशन की बात हो, चाहे वो इंटीग्रेशन की बात हो, ऐसे इलस्ट्रेशन से हम मैथमेटिक्स को मैथमेटिक्स को इलस्ट्रेट कर सकते हैं, देख सकते हैं काफी अच्छे से, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, जय हिंद।